हेलो एवरीवन, गुड मॉर्निंग, नमस्कार। 26 जनवरी 2021 और आज के The Hindu newspaper को हम लोग डिस्कस करेंगे, एनालिसिस करेंगे। आप इसकी पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं Telegram से, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा, या सीधा parivartan ias Academy Telegram लिखकर भी आप लोग सर्च कर सकते हैं। सबसे पहले आप सभी को हैप्पी रिपब्लिक डे, गणतंत्र दिवस की ढेर सारी शुभकामनाएं। आज से हम फिर से the Hindu newspaper editorial और क्वेश्चन इनको कंबाइन करेंगे। सेकंड वीडियो नहीं होगा, आपका और मेरा दोनों का समय बचेगा और ओवरऑल हम सबकी प्रिपरेशन का समय बचेगा। सबसे पहले आप सबको कमेंट करना है कि रिपब्लिक या गणतंत्र शब्द का इस्तेमाल, ये इसका मतलब क्या है या इस, इसका इस्तेमाल क्यों किया जाता है। अगर आपने पासपोर्ट भी देखा हो तो उसमें भी Republic of India word use किया जाता है, सीधा इंडिया वर्ड यूज़ नहीं किया जाता, ठीक है। तो यहाँ पर आप देखेंगे सबसे पहले न्यूज़ है भारत और चाइना के बीच में नाइन्थ राउंड की बातचीत हुई। उन सब के बीच में एक इन्फॉर्मेशन आई कि नाकुला पास के पास कुछ इश्यूज क्रिएट हुए भारत की आर्मी और पीपल्स लिबरेशन ऑफ चाइना की जो आर्मी है उनके बीच में, और ये पूरा का पूरा सिनेरियो हुआ जनवरी 2021, यानी लगभग एक वीक पहले का ही पूरी ये न्यूज़ है। और दोनों तरफ कुछ माइनर इंजरी आई है as as per ministry of defence के DEFENCE की तरफ से ये इन्फॉर्मेशन दी गई। इनके अलावा अगर आप देखेंगे इसमें बताया गया कि एज पर एस्टेब्लिश प्रोटोकॉल दोनों तरफ से जो है रेजोल्यूशन जो है हुआ है। और इसके बारे में जब चाइनीज़ फॉरेन मिनिस्ट्री से पूछा गया तो उन्होंने कहा कि चाइना जो है वो कमिटेड है पीस एंड ट्रैंक्विलिटी, यानी शांति और स्थायित्व का एस्टेब्लिशमेंट करने को लेकर, जो इंडिया के साथ बॉर्डर हम शेयर करते हैं उस चीज़ को लेकर। नाकुला एक इंपॉर्टेंट ज्योग्राफिकल लोकेशन कह सकते हैं सिक्किम के अंदर। अगर आप देखेंगे मैप में, यहाँ पर ऊपर बिल्कुल बिल्कुल जस्ट ऊपर जाएंगे तो यहाँ पर इसकी लोकेशन है। तो आप इसको डिप्लोमेटिक लेवल पर भी बहुत इंपॉर्टेंट ये लोकेशन है हम सब के लिए। तो इस इस एरिया के अंदर भारत और चाइना की फोर्स के बीच में कुछ इश्यूज हुए, कुछ क्लैशेज हुए, फिजिकल क्लैश आपको देखने को मिलेंगे। इसके अलावा टेंथ राउंड की बातचीत भारत और चाइना के बीच में होगी। किस सिनेरियो में ईस्टर्न लद्दाख रीजन को, या आप कह सकते हैं भारत और चाइना के बीच में जो बॉर्डर इश्यूज है उनको रिजॉल्व करने के लिए, डिसएंगेजमेंट के प्रोसेस पर काम करने के लिए और डिसएस्केलेशन पर दोनों तरफ भारत और चाइना काम करे, इसके लेकर लगातार डिस्कशन हो रहा है दो चैनल्स के थ्रू, जिसमें डिप्लोमेटिक लेवल है और मिलिट्री लेवल। डिप्लोमेटिक में पहले ही बोला गवर्नमेंट के रिप्रेजेंटेटिव जो है पार्टिसिपेट करते हैं, मिलिट्री लेवल में हमारे जो फोर्सेज के ऑफिसर होते हैं वो उसमें पार्टिसिपेट करते हैं, ठीक है। इसी पेज पर सेकंड इन्फॉर्मेशन आप देखेंगे, आपको पता होगा 25 जनवरी को जो है प्रेसिडेंट साहब अपना एक संबोधन करते हैं देश के नाम, उसके अंदर उन्होंने कई सारे टॉपिक्स पर डिस्कशन किया। इनके अलावा इसी दिन जो है अनाउंस किए जाते हैं किन किन लोगों को क्या मिलेगा, पद्मश्री, पद्म विभूषण या जो पद्म विभूषण, पद्म भूषण और पद्मश्री, तीन जो आ, हमारे अवार्ड हैं उनको उनको अनाउंस किया जाता है। इसके अलावा यहाँ पर बात की गई है government is committed to farmer welfare. इसमें जो हमारे प्रेसिडेंट साहब ये बोल रहे हैं कि गवर्नमेंट कमिटेड है फार्मर्स के किसको लेकर, वेलफेयर को लेकर। कई सारी चीज़ों पर इन्होंने डिस्कशन किया, हम एक बार देखेंगे उन चीज़ों को, क्योंकि ये जो टॉपिक होते हैं ये गवर्नमेंट के तरफ से ही कह सकते हैं और आने वाले साल में 2021 में जो एग्ज़ाम देने जा रहे हैं उनके लिए इंपॉर्टेंट होते हैं कि गवर्नमेंट इन सेक्टर पर आने वाले टाइम में काम करेगी। इनमें बताया गया कि फार्मेसी जो है वो एक तरीके से दुनिया की बनती जा रही भारत, और जिस हिसाब से हमने वैक्सीन को सप्लाई किया है और पूरे देश के अंदर जो प्रोटोकॉल फॉलो कर रहे हैं वैक्सीनेशन को लेकर, ये एक इंपॉर्टेंट है। उन्होंने कहा 2020 ने हमें बहुत सारी चीज़ें सिखाई है। इनके अलावा आत्मनिर्भर भारत, सेल्फ रिलायंट इंडिया एक इंपॉर्टेंट कैंपेन है भारत के कॉन्टेक्स्ट में, तो इसको लेकर उन्होंने एक तरीके से बताया कि ये हमारा बियॉन्ड बॉर्डर कह सकते हैं, या जो सप्लाई चेन को लेकर जो इनिशिएटिव है ये इसने हमें एक अपॉर्चुनिटी प्रोवाइड करी है। इनके अलावा गालवान के अंदर जो हमारे 20 जवान शहीद हो गए थे उनको उन्होंने श्रद्धांजलि दी। इनके अलावा उन्होंने सेल्फ रिलायंट के बारे में बात करी गई फूड ग्रेन के मामले में या डेयरी प्रोडक्ट के मामले में, और उन्होंने कहा कि जो कोविड नाइन्टीन के एडवर्स इम्पैक्ट हुए हैं उनको लेकर और फार्मर के वेलफेयर को लेकर गवर्नमेंट जो है कमिटेड है, कोई उससे समझौता नहीं किया जा सकता, या फार्मर्स के जो वेलफेयर है उनको लेकर गवर्नमेंट निश्चित रूप से काम करेगी। ये एक, एक प्रपोजल जैसी चीज़ें होती है। इनके अलावा यहाँ पर आप फोटोग्राफ देखेंगे, दिल्ली के अंदर जो ट्रैक्टर परेड को लेकर परमिशन दी गई है उसमें अभी भी कुछ क्लैशेज है, जो यूपी साइड का बॉर्डर है दिल्ली को टच करता है, वहाँ पर रोका गया पुलिस के द्वारा, कुछ इश्यूज होंगे। इन सब के बारे में डिटेल से डिस्कस करने की रिक्वायरमेंट नहीं है। रीज़न इज़ दैट कि कोई कोई भी सवाल आपसे ऐसे पर्टिकुलर नहीं पूछेगा कि यूपी पुलिस ने कैसे बॉर्डर आपसे एस्टेब्लिशमेंट किया। तीन चार न्यूज़ जो है वो इंपॉर्टेंट है, सीधा उन्हीं न्यूज़ पर फोकस करेंगे जो एग्जाम से रिलेटेड है, अन्य कोई भी न्यूज़ पर हम फोकस नहीं करेंगे। इसके बाद पेज नंबर टेन पे जो हमने कल भी डिस्कशन किया था कि आंध्र प्रदेश में स्टेट इलेक्शन कमीशन और गवर्नमेंट के बीच में इश्यूज हो गया था। स्टेट इलेक्शन कमीशन ने अनाउंसमेंट कर दिया था कि वो जो लोकल बॉडीज़ के इलेक्शन होते हैं जिसमें रूरल और अर्बन लोकल बॉडीज़, इनके इलेक्शन को कंडक्ट करवाएगा। इसके बाद वहाँ पर जो है जगन मोहन रेड्डी की गवर्नमेंट ने ये कहा कि भाई हम इलेक्शन नहीं करवा सकते क्योंकि कोविड नाइन्टीन जैसी चीज़ें यहाँ पर सर्ज देखने को मिल रहा है। इस चीज़ को लेकर सुप्रीम कोर्ट ने क्या कहा है वो आप यहाँ पर पढ़िए। ईगो प्रॉब्लम हो रही है दोनों अथॉरिटीज़ के बीच में, इसकी वजह से लो लेसनेस जैसी चीज़ें देखने को मिलती है। और आप इसमें रेजोल्यूशन पर जो आप आपने जो रेजोल्यूशन पास कर दिया state election commissioner N Ramesh Kumar के खिलाफ, ये कहीं ना कहीं लॉजिकल ही नहीं लगता। जब सुप्रीम कोर्ट में इन्होंने एफिडेविट दिया, इन्होंने कहा कि दे, देश भर में कोविड नाइन्टीन फैला हुआ है, तो इन्होंने कहा कि पहले भी इलेक्शन कंडक्ट हुए हैं, अभी भी इलेक्शन कंडक्ट करवाने में कोई प्रॉब्लम नहीं है, और आप ये कैसे कह सकते हैं कि इलेक्शन की वजह से कोविड नाइन्टीन स्प्रेड होगा। केरला का उन्होंने एग्जाम्पल दिया, तो उन्होंने कहा कि केरला के अंदर इलेक्शन कंडक्ट करवाए और ये कॉन्स्टिट्यूशनल एक तरीके से प्रोविजन है, जब आपके स्टेट के इलेक्शन होते हैं तब आप उसमें पार्टिसिपेट करते हैं, तब कोविड नाइन्टीन नहीं दिखता। तो यहाँ पर कहने का मतलब ये है कि आप इनसे भाग नहीं सकते, लोकल बॉडी के इलेक्शन जो है कंडक्ट करवाने होंगे और वो एक तरीके से कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजंस है, ठीक। तो इसके बारे में बताया गया। और आपको पता होगा ये इंपॉर्टेंट है, स्टेट जो इलेक्शन कमीशन है वो लोकल बॉडीज़ के, जिसमें अर्बन लोकल बॉडीज़ और रूरल लोकल बॉडीज, ये इलेक्शन कंडक्ट करवाता है। इलेवंथ और ट्वेल्थ शेड्यूल, 73 और 74 कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट, राइट। ये कुछ इंपॉर्टेंट प्रोविजन है जिसके बारे में आपको पता होना चाहिए। उसके अंदर भी कई सारे डिटेल आप पढ़ेंगे जिसमें कंपलसरी और एक कह सकते हैं ऑप्शनल जो प्रोविजन है उनके बारे में बात की जाती है। ये कुछ चीज़ें हैं जो यहाँ पर पर्टिकुलर न्यूज़ में है। इसके बाद पेज नंबर 11 पे इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है। सबसे पहले गालवान हीरो, यानी गालवान के हमारे हीरो जो रहे थे उनको महावीर चक्र से सम्मानित किया गया भारत सरकार द्वारा और इसमें कोलिनियन एस संतोष बाबू इनको अवार्ड दिया गया महावीर चक्र। ये second highest war time gallantry award of India है। देखिए बहुत सारे अवार्ड होते हैं और ख़ासकर जो मिलिट्री को लेकर अगर हम बात करें या DEFENCE में कई सारे अवार्ड दिए जाते हैं। इनके बारे में अगर कोई बच्चा CDS, NDA या DEFENCE रिलेटेड एग्जामिनेशन की प्रिपरेशन कर रहा है तो उनको ये अवार्ड ज़रूर पता होना चाहिए। इनके अलावा यहाँ पर वीर चक्र के बारे में बताया गया, third highest war time gallantry award है वीर चक्र, राइट। इसमें डिटेल बताएगी किन किन जो हमारे सोल्जर थे, हमारे जो फोर्सेज के अंदर थे, उन लोगों को ये, ये जो है दिया गया। तो यहाँ पर पूरी की पूरी डिटेल दी गई है, पीडीएफ आपको अवेलेबल करवाऊंगा। और जो लोग CDS या जो DEFENCE रिलेटेड जितने भी एग्जामिनेशन है उनकी प्रिपरेशन कर रहे हैं उनको ज़रूर ध्यान रखिए, ये आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो सकता है। इसके लिए ओवरऑल आप जनरल अगर आप देखें किसी भी कंपटीशन में जो पूछे जा सकते हैं वो है पद्म विभूषण, पद्म भूषण और पद्मश्री। तीन जो अवार्ड देखेंगे आप भारत रत्न के बाद, ये एक इंपॉर्टेंट अवार्ड है सिविलियन कॉन्टेक्स्ट के अंदर बात करें तो। हालांकि ये उन लोगों को दिया जाता है जिन्होंने किसी भी फील्ड में कंट्रीब्यूशन दिया गया हो, तो क्राइटेरिया पर्टिकुलर सेट किया गया। तो यहाँ पर बताया गया कि पासवान और गोगोई, यानी रामविलास पासवान और तरुण गोगोई पोस्थमस दिया गया, यानी उनकी डेथ हो चुकी है, उनको पद्म भूषण दिया जाएगा। इनके अलावा 1971 में Bangladesh war veteran lieutenant colonel Quazi Sajjad Ali Zahid, इनको पद्मश्री अवार्ड दिया जाएगा। तो सबसे इंपॉर्टेंट होता है इसमें पद्म विभूषण। पद्म विभूषण किन किन लोगों को दिया जाएगा? एक तो एसपी बाला सुब्रमण्यम जो है सिंगर थे, लेजेंडरी सिंगर थे, उनको दिया जाएगा सेकंड हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड। ध्यान रखिएगा, सेकंड हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड। इनके अलावा जापान के जो फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर है शिंजो एबे, उनको दिया जाएगा। इस्लामिक स्कॉलर मौलाना वाहिदुद्दीन खान, इनको दिया जाएगा। कार्डियोलॉजिस्ट बी एम हेगड़े, इनको दिया जाएगा। बीबी लाल द आर्कियोलॉजिस्ट, जिसने कहीं ना कहीं क्लेम किया कि अयोध्या के अंदर टेम्पल्स है। इनके अलावा पद्म विभूषण किन किन को दिया जाएगा? जो तो इन लोगों को जो है वो दिया जाएगा पद्म क्या विभूषण, छः लोगों को दिया जाएगा इस बार, और छः सात लोग जो भी यहाँ पर हैं, यहाँ पर रिपीट कर रहा हूँ, एस पी बाला सुब्रमण्यम, इसके अलावा शिंजो एबे, इस्लामिक स्कॉलर जो मौलाना वहीदुद्दीन खान है, कार्डियोलॉजिस्ट बी बी एम हेगड़े और आर्कियोलॉजिस्ट जो जिसने क्लेम किया किस चीज़ को, अयोध्या में वहाँ पर टेम्पल है, बीबी लाल, इनको दिया जाएगा। इनको जो है यहाँ पर पद्म विभूषण। इसके अलावा K S Chitra, Lok Sabha speaker Sumitra Mahajan, former Nripendra Mishra, former principal secretary of prime minister Narendra Modi, former chairman of the national commission for minority Trilochan Singh, इनको जो है इन, इसके अलावा दस ऐसे लोग हैं जिनको पद्म भूषण दिया जाएगा। पूरी की पूरी लिस्ट यहाँ पर आप देखेंगे, ए टू जेड लिस्ट आपको यहाँ पर मिल जाएगी। ये मेन मेन जो है जो जिसमें न्यूज़ में रहते हैं उनके बारे में बताया गया। इनके अलावा पद्म भूषण जो है वो कि, आ, किसी फिल्म स्टार या क्रिकेटर इनको नहीं दिया गया। इनके अलावा former chief minister Tarun Gogoi, former union minister Ramvilas Paswan, former Gujarat chief minister Keshubhai Patel और सिया क्लेरिक कालबे सादिक, इनको दिया जाएगा। और 1971 के बांग्लादेश के वार वेटरन रहे क्वाजी शाजद अली जाहिद, इनको दिया जाएगा पद्मश्री। इसके अलावा बांग्लादेशी आर्टिस्ट संजीदा खातून, इनको कहीं ना कहीं दिया जाएगा पद्मश्री। इनके अलावा Rajni Bector of Mrs Bector food specialist, Punjab based एक कंपनी है बिस्किट मेकिंग, उसको ये दिया जाएगा पद्मश्री। और संगमुखी बुल्ला चुक फ्रॉम मिजोरम, इनको पद्मश्री दिया जाएगा सोशल वर्क कैटेगरी के अंदर। सिंधुताई सपकाल, इनको महाराष्ट्र में दिया जाएगा, ये जानी जाती है हेल्प ऑर्फन्स की मदद करने के लिए। इसके अलावा प्रोफेसर सी एल सप्रू को दिया जाएगा पद्मश्री पोस्ट पोस्टमेसली यानी मरणोपरांत दिया जाएगा, और ये जम्मू एंड कश्मीर से बिलोंग करते हैं। तो कई सारे पर्सनैलिटी है जिनको ये दिया जाएगा। इनके अलावा यहाँ पर जैसे C A P F, C F C A P F में आपको देखेंगे सेंट्रल आर्म्ड पुलिस फोर्सेज है, उनमें जो मेडल्स को डिस्ट्रीब्यूट किए जाएंगे। इनके बारे में अगर आप DEFENCE रिलेटेड प्रिपरेशन कर रहे हैं तो ज़रूर आप पढ़िएगा। आपको पता होगा रिसेंटली व्हाट्सएप को लेकर, व्हाट्सएप की प्राइवेसी को लेकर या उसमें जो अपडेट्स है उसको लेकर गवर्नमेंट ऑफ इंडिया, व्हाट्सएप और पूरे भारत के अंदर इशू क्रिएट हुआ। तो अब पूरा का पूरा मामला भी कोर्ट के अंदर भी है। दिल्ली हाई कोर्ट में एक एफिडेविट फाइल किया गया है कि व्हाट्सएप जो भारत को एक अलग तरीके से कंसर्न करने की कोशिश कर रहा था, तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने, मिनिस्ट्री ऑफ इलेक्ट्रॉनिक अफेयर ने और आईटी मिनिस्ट्री ने इनको लिखा है कि आप इसमें डिटेल से बताइए कि आप इस तरह की चीज़ें क्यों करना चाहते हैं। इसके बाद व्हाट्सएप ने हमने पढ़ा था कि मई तक जो अपना आइडिया जो है क्लोज कर दिया। रीज़न क्या है कि सिग्नल और Telegram जैसी एप्लीकेशन तेज़ी से राइज हुए, तो कहीं ना कहीं एक सिक्योरिटी उनको भी लगता था कहीं उनका बिजनेस जो है वो डाउन डिग्रेड ना हो जाए, डाउनग्रेड ना हो जाए। यही कुछ कंपटीशंस की वजह होती है। इनके अलावा प्राइवेसी को लेकर, प्राइवेसी भारत में फंडामेंटल राइट है और अगर बिना किसी परमिशन के आप किसी व्यक्ति की परमिशन के बिना फेसबुक या किसी भी कंपनी से डेटा शेयर कर रहे हैं तो कहीं ना कहीं वॉयलेशंस है। इस चीज़ को लेकर कई सारी चीज़ें डिस्कशन की गई है। इनके अलावा पर्सनल डेटा प्रोटेक्शन बिल भी आने वाला है और ये जॉइंट कमेटी में डिस्कशन किया जाएगा और इसको लेकर डेटा प्राइवेसी को लेकर कमेटी भी बनी थी। आप लोगों से एक सवाल है कि डेटा प्राइवेसी, डेटा प्राइवेसी को लेकर या प्राइवेसी को लेकर जो है एक इम्पोर्टेंट कमेटी भारत के अंदर बनी है, उस कमेटी का आपको नाम बताना जो पिछले कई दिनों से न्यूज़ में रही है, तो आपका ज़रूर उसमें नीचे कमेंट करना कि वो मेजर कमेटी कौन सी है। इसके अलावा पेज नंबर 12 है, आज पेज बहुत ज़्यादा आए हुए हैं, तो 12 नंबर पेज पे दिया गया एक्सेलरेटेड वैक्सीन ड्राइव सुन, यानी भारत के अंदर वैक्सीनेशन का जो ड्राइव है उसको एक्सेलरेट किया जाएगा, उसको तेज़ी से उस पर काम किया जाएगा और इसी चीज़ को लेकर बताया गया है। वीके पॉल मेंबर है नीति आयोग के, ये हेड कर रहे हैं national expert group of vaccine को, वैक्सीनेशन को लेकर, और ये कह रहे हैं कि जल्द से जल्द हम इसमें तेज़ी से इस पर काम करेंगे, यानी कवरेज और प्रायोरिटी ग्रुप में इसमें तेज़ी से काम किया जाएगा। इनके अलावा ऑप्टिमल यूजेज को के ऊपर काम किया जाएगा। स्टेट को उन्होंने लिखा है कि आप जो है वो जो भी इश्यूज़ है उनको लेकर काम करिए। कोविन आईटी स्ट्रक्चर जो बनाया गया था वो लगातार कंपनी से, जिसमें सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया है या भारत बायोटेक, उनसे बातचीत की जा रही है कि स्टॉक्स, डिस्ट्रीब्यूशन और पाइपलाइन, यानी कितना आपके पास स्टॉक है, ताकि प्रॉपरली मॉनिटर किया जाए। इनके अलावा प्रोफेसर विजय राघवन करके जो एक इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटी है, इन्होंने भी डिटेल से बताया कि क्या चीज़ें, ये जो विजय राघवन है प्रिंसिपल साइंटिफिक एडवाइज़र हैं, इन्होंने डिस्ट्रीब्यूशन और प्रोक्योरमेंट जो वैक्सीन उसको लेकर बताया कि हम पूरे के पूरे सिनेरियो पर नज़र बनाए हुए हैं, जिसमें स्टॉक कितना है, प्रोक्योरमेंट और डिस्ट्रीब्यूशन दोनों कंपनीज़ का। इनके अलावा हम मैक्सिमम इसको सप्लाई कर सके और ओवरऑल उन्होंने कहा कि भारत के पास एडिक्वेट वैक्सीन है, यानी भारत के पास जो है वो अनफ वैक्सीन है। ऐसा नहीं कि भारत के पास वैक्सीन नहीं है, कई बार एलिगेशन लगता है कि भारत दूसरी कंट्री को जो है भेज रहा है, तो भारत तभी भेज रहा है जब हमारे पास एडिक्वेट वैक्सीन है। इसके अलावा यहाँ पर 12 नंबर पेज पे प्रेसिडेंट साहब ने एक स्पीच दिया, उन्होंने दो तीन इंपॉर्टेंट बताई कि पहली बात जो सिटीजन्स को राइट दिया गया है वो एक इंपॉर्टेंट राइट, ये केवल वोटिंग राइट नहीं है, दुनिया के देश इसी राइट के लिए लड़ रहे हैं, तो इसकी हमें पूरी वैल्यू करनी चाहिए। और आपको पता होगा recently election commission of India ने ई एपिक करके एक प्लेटफॉर्म लॉन्च किया था, यानी आप अपनी जो डॉक्यूमेंट, अपने जो वोटर कार्ड है वो डाउनलोड कर सकते हैं साइट से ई एपिक के रूप में। हालांकि उसमें कोई चेंज अल्ट्रेशन नहीं किया जा सकता, आपकी पीडीएफ जो भी अवेलेबल होगी या तो आप उसको डिजी लॉकर में सेव कर सकते हैं या पीडीएफ के रूप में उसको डाउनलोड कर सकते हैं। इसके बाद इसी पेज पर बहुत इंपॉर्टेंट रिपोर्ट है, बिलेनियर्स वेल्थ रोज 35% ड्यूरिंग लॉकडाउन, यानी जो बिलेनियर है उनकी, उनकी प्रॉपर्टी, उनकी जो पूंजी है वो 35% तक बढ़ गई है। ये ऑक्सफैम एक इंपॉर्टेंट रिपोर्ट पब्लिश करता है, उसमें बताया गया। इन्होंने कहा कि आप इंट्रोड्यूस कर सकते हैं वेल्थ टैक्स के रूप में या कोविड नाइन्टीन सेस। यहाँ पर कई सारी चीज़ें बताई गई है। रिटर्न ऑफ द रिच, यानी 1000 बिलियनियर्स को अगर आप देखेंगे उनको केवल नाइन, नौ महीने लगे अपना जो प्री पेंडेमिक का जो उनका लेवल था, उनकी अमाउंट थी, उस तक पहुंचने में। भारत के रिचेस्ट मैन मुकेश अंबानी की जो संपत्ति है वो अक्टूबर 2020 तक डबल हो चुकी है 78.3 बिलियन डॉलर, राइट। इसके अलावा पहले वो 21वें नंबर पे थे दुनिया में सबसे अमीर, और अब आ चुके हैं वो छठे नंबर पर। उनकी प्रॉपर्टी की वैल्यू कितनी है कि चार दिन के उनके एम्प्लॉयज़ एक लाख पचानवे हज़ार उनके एम्प्लॉयज़ की वैल्यू के मुकाबले उनकी जो वैल्यू है केवल चार दिन में उनकी सैलरी के इक्वल है। आप इसी से आइडिया लगा लीजिए कि अमाउंट कितनी बड़ी उनके पास होने वाली है। इनके अलावा यूएस, चाइना, जर्मनी, रशिया और फ्रांस, इनके बाद भारत का नंबर है। रिपोर्ट पब्लिश करेगी ऑक्सफेम द्वारा इनइक्वलिटी वायरस रिपोर्ट। ये नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन एक एनजीओ है। उन्होंने बताया कि 100 जो बिलियनियर है वो एनफ है 138 मिलियन भारत के गरीब लोगों को चौरानवे हज़ार पैंतालीस करोड़ हज़ार रुपए का जो है अमाउंट या चेक दे सकते, इतनी अमाउंट इनके ऊपर है। इनके अलावा वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम एक इम्पोर्टेंट एनजीओ है ये भी, और इसके बारे इसमें बताया गया इस चीज़ को लेकर। इनके अलावा बताया गया कि मनरेगा ने एक अच्छा कह, कह सकते हैं कि मनरेगा ने बड़ी संख्या में रोज़गार जनरेट डेफिनेटली किए, लेकिन पेंडेमिक की वजह से गरीब जो लोग हैं वो कहीं ना कहीं जॉबलेसनेस, स्टारवेशन और डेथ इस तरह की चीज़ें फेस कर रहे हैं। और कहीं ना कहीं भारत के अंदर जो प्रॉपर्टी या जो वेल्थ राइज हुई है वो अमीर लोगों में, या जो पहले से पहले ही बोला जाता है कि जो अमीर हैं वो पहले से और ज़्यादा अमीर हो रहे हैं और गरीब जो है और ज़्यादा गरीब हो रहे हैं। तो इसके अकॉर्डिंग वेल्थ टैक्स इम्पोज किया जा सकता है इन लोगों के लिए, और इसका जो शेयर है वो ट्रांसफ़र किया जा सकता है किसको, पुअर जो हमारे या हम जो जो कह सकते हैं गरीब हमारे भारत के अंदर है उनको ट्रांसफ़र किया जा सकता है। इनके अलावा इन्होंने कहा, आइडिया दिया कि आप एक कोविड नाइन्टीन सेस लगाया जा सकता है इस चीज़ को लेकर। और इनके अलावा ये भी बोला जा रहा है कि कई सारे जैसे गर्ल चाइल्ड जो है उनका स्कूल छूट रहा है, तो इसका नेगेटिव इम्पैक्ट क्या है कि एक रिस्क है कि या तो उनकी एजुकेशन ही छूट जाएगी या उनको अर्ली और फोर्स्ड मैरिज में धकेला जाएगा, वायलेंस होगी और अर्ली प्रेगनेंसी, इस तरह की चीज़ें आपको देखने को मिलेगी। अनएम्प्लॉयमेंट जो वुमेन में और ज़्यादा तेज़ी से बढ़ रहा है, तो ये कुछ कंसर्न है जिसकी वजह से पेंडेमिक ने बड़ा नुकसान पहुंचाया है हमारे देश को और पूरी दुनिया को। इनके अलावा बिजनेस यहाँ पर वर्ल्ड सेक्शन के अंदर जो सी जिनपिंग उन्होंने वार्न किया दुनिया को कि न्यू कोल्ड वार जैसी चीज़ें जो है उनके खिलाफ काम करना पड़ेगा। इनके अलावा rejecting, threatening and intimidating others, ये कहीं ना कहीं दुनिया को इसके अंदर न्यू कोल्ड वार के अंदर धकेलेंगे। और ये जो वर्ड यूज़ किए गए रिजेक्टिंग, थ्रेटनिंग एंड इंटिमिडेटिंग, ये चाइना खुद के लिए यूज़ करना चाहिए। रीज़न क्या है, चाइना दुनिया को डराने की कोशिश करता है, दुनिया एक एग्रेशन शो करता है, भारत की बाउंड्री में एंट्री करने की कोशिश करता है, साउथ चाइना सी में एंट्री करने की कोशिश करता है, ताइवान में एक तरीके से एंट्री करने की कोशिश करता है, हांगकांग को सप्रेस करने की कोशिश करता है, उइगर मुस्लिम कम्युनिटी को सप्रेस करने की कोशिश करता है। तो ये वर्ड पर्टिकुलर चाइना अपने लिए यूज़ करे तो बेटर है, लेकिन वो दुनिया को इस तरीके से शो करता है कि शायद वो कहीं ना कहीं दुनिया के सबसे स्ट्रॉन्ग पर्सनैलिटी है, या वो जो कर रहे हैं वो सही है, बाकी दुनिया जो कर रही है वो गलत है। तो इस तरह की चीज़ें हैं। इसके अलावा वर्ल्ड इकोनॉमिक वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम में बातचीत कर रहे थे, दावोस के अंदर ये मीटिंग हुई, वर्चुअल समिट हुई और इसके फाउंडर जो है क्लोस श्वाब करके उनके साथ उन्होंने वर्चुअल मीटिंग भी करी। इसके अलावा इनमें कई सारे लोगों ने पार्टिसिपेट किया, जिसमें यहाँ पर आप देखेंगे एक तो जर्मन चांसलर जो एंजेला मर्केल है, ठीक है, इनके अलावा एमनुअल मैक्रोन है या यहाँ पर यूरोपियन कमीशन प्रेसिडेंट जो उर्जुला वोन डर लियोन, इन्होंने भी इसके अंदर पार्टिसिपेट किया। आने वाले टाइम में सिंगापुर के अंदर शिफ्ट होगी, क्योंकि ये माना जा रहा है कि आने वाली दो जो एश, एशिया में यानी ईस्ट, ईस्ट एशिया या एशियन सेंचुरी के रूप में 2021 को देखा जाता है कि आने वाले टाइम में एशियन इकोनॉमी जो है तेज़ी से राइज होगी। इसके अलावा बिजनेस सेक्शन के अंदर लास्ट जो पेज है हमारा उसमें दो तीन इन्फॉर्मेशन है। पहला आप यहाँ पर देखेंगे ग्रीन टैक्स, एक ही इंपॉर्टेंट सॉरी ग्रीन टैक्स के बारे में बात कर रहे हैं कि सरकार जो आने वाले टाइम में ग्रीन टैक्स इंपोज कर सकती है उन व्हीकल्स पर जो 15 साल से पुराने हो चुके हैं, यानी फ्यूल व्हीकल ट्रांसपोर्ट को लेकर या जो पुराने व्हीकल्स हो चुके हैं उन पर ये टैक्स जो इम्पोज किया जा सकता है। और इस टैक्स के बारे में इफेक्टिवनेस के बारे में बात की जा रही है कि 1 अप्रैल 2022 से ये इफेक्टिव हो सकता है। फ्लीट मॉडर्नाइजेशन जो प्रोग्राम, प्रोग्राम है व्हीकल के कॉन्टेक्स्ट में उसी का ये पार्ट है, यानी पुराने व्हीकल्स पर स्ट्रिक्ट एक्शन लिया जाएगा। आपको पता होगा भारत जो है भारत स्टैंडर्ड 1 2 3 4 5 6 से होते हुए 6 पर पहुंच गया। हालांकि 5 हमने इंप्लीमेंट नहीं किया था, डायरेक्ट 6 इंप्लीमेंट किया था क्योंकि सुप्रीम कोर्ट के उसमें ऑर्डर थे। इसके बाद एडिटोरियल वाले सेक्शन के अंदर आप जाएंगे तो चार एडिटोरियल जो इस बार न्यूज़ में है उनके बारे में ब्रीफ में बताऊंगा, समराइज फॉर्म में बताऊंगा, समय सीमित है। इसके बाद आप देखेंगे चारों एडिटोरियल के बारे में ब्रीफ में डिस्कस करेंगे। अवर जीलियस थ्रेट को लेकर ये आर्टिकल है पहला यहाँ साइड। इसमें आर्टिकल बेसिकली इसके बारे में बिहार गवर्नमेंट में क्रिटिसिज्म को लेकर कि बिहार सरकार के मंत्रियों को या बिहार के जो चीफ मिनिस्टर है उनको कहीं ना कहीं क्रिटिसाइज किया जा सकता है। उस क्रिटिसिज्म को किसके रूप में लिया जा रहा है कि ये साइबर क्राइम है या कहीं ना कहीं एक्सेप्ट नहीं किया जा रहा है। इसी चीज़ को लेकर है कि अवर जीलियस थ्रेट है। और बिहार पुलिस जो एक सर्कुलर रिलीज करी है सोशल मीडिया को लेकर, सोशल मीडिया को पोस्ट को लेकर, तो टॉलरेंस जो है बहुत लो हो गई और क्रिटिसिज्म जो किया जाता है। इसके अलावा सेक्शन 66 जो है आईटी एक्ट का, इसीलिए जो कहीं ना कहीं, अ, सुप्रीम कोर्ट ने हटाया था कि ये कहीं ना कहीं जो इसके मिसयूज़ होने की पॉसिबिलिटी ज़्यादा होती है, तो इसमें जो आईटी एक्ट है वो उसका सही इस्तेमाल होना चाहिए। उसको कहीं ना कहीं, अ, एक तरीके से आप डैमेज करने की या एक तरीके से कह सकते हैं कि आपके ऊपर है वो उसका मिसयूज़ की पॉसिबिलिटीज़ को आपको रिड्यूस करना पड़ेगा। इनके अलावा पूरे सिनेरियो में एफआईआर का दर्ज होना, इस तरह की चीज़ें, पॉलिटिकल एलिगेशन लगना, उन सब चीज़ों को हम छोड़ देते हैं। लेकिन यहाँ पर एक टॉलरेंस को लेकर आर्टिकल पर्टिकुलर है, उसी चीज़ को लेकर है, करप्शन के एलिगेशन ये इस तरह की चीज़ें या जो स्पीच दी जा रही है उनको कहीं ना कहीं काउंटर करने को, उनको रोकने की कोशिश।
सेकेंड आर्टिकल जो है स्प्लिट इन द मिडिल करके आर्टिकल है। हमने पढ़ा था नेपाल के प्राइम मिनिस्टर जो है उनको पार्टी से निकाल दिया गया, तो वहाँ की पॉलिटिकल पार्टी के अंदर जो स्प्लिट दो भागों में डिवीजन हुआ और उसके बाद इलेक्शन कमीशन ने दोनों फ्रैक्शंस को, अ, कहीं ना कहीं कंसिडर नहीं किया है। इनके अलावा अगर आप देखेंगे हमने कई सारी चीज़ें पढ़ी। नेपाल में फिर से इलेक्शन करवाने के लिए जो प्राइम मिनिस्टर ओली इस समय है उन्होंने, अ, ये जो लोअर हाउस है उसको डिसॉल्व कर दिया था और नए सिरे से इलेक्शन के बारे में डिक्लेयर किया था। पूरा का पूरा मामला सुप्रीम कोर्ट में है कि उनका डिसीजन वैलिड है नहीं है, उन चीज़ों को फिलहाल हम छोड़ देंगे। हम सारी चीज़ें इसके बारे में डिटेल से पढ़ चुके हैं। इसके बाद यहाँ पर बात की जा रही है the script of another parade on Republic Day की भारत के अंदर रिपब्लिक डे के अंदर जो परेड होने वाली है उसके एक सेकंड परेड भी होने वाली है और वो क्या है, ट्रैक्टर परेड। उस चीज़ को बारे में, उसके बारे में यहाँ पर इन्होंने डिस्कशन किया है। अगर आपके पास समय हो तो डेफिनेटली पढ़िए, नहीं समय है तो कोई, अ, कोई प्रॉब्लम नहीं है। ये आपको आर्टिकल की थीम हमने ऑलरेडी बता चुके हैं, फार्मर्स और फार्मर्स की, की जो ट्रैक्टर रैली है उसके बारे में। इसके बाद लास्ट एडिटोरियल आप देखेंगे यहाँ पर वैक्सीनेशन को लेकर आर्टिकल है। वैक्सीनेशन के बारे में भी हम डिटेल से लगातार पढ़ रहे हैं, लेकिन ये आर्टिकल पर्टिकुलर किसके बारे में है, इसमें बताया गया the time for not mass but targeted vaccine vaccination कि भारत में जो है वैक्सीन का टाइम है, लेकिन मास वैक्सीनेशन नहीं, पूरी पूरी आबादी को हम वैक्सीनेट नहीं कर रहे हैं, हम टारगेटेड वैक्सीनेशन कर रहे हैं। हम पहले फेज़ के अंदर उन लोगों को वैक्सीनेट कर रहे हैं जिसको सबसे ज़्यादा ज़रूरत है। जैसे आ, यहाँ पर आप देखेंगे हेल्थ केयर वर्कर है, फ्रंट लाइन वर्कर है, ये प्रायोरिटी के अंदर है, ये हमारी पॉलिसी भी है। किसको लेकर, हमारी जो वैक्सीनेशन को लेकर जो पॉलिसी उस चीज़ को लेकर, ठीक है। इसके अलावा यहाँ पर इसी चीज़ को कि एंडेमिक फेज़ को अगर हमें इसमें विक्ट्री हासिल करना है या कोविड नाइन्टीन में विक्ट्री हासिल करनी तो उसके लिए लगातार वैक्सीनेशन पर हमें काम करना पड़ेगा। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं इसमें। सेकंड पेज पे एक इन्फॉर्मेशन है, डेटा है, उसके बारे में हमें थोड़ा सा देखना। ओपेड करके आर्टिकल, यहाँ पर आप जाएंगे अनसेफ एट होम करके आर्टिकल दिया गया है। ये वुमेन सिक्योरिटी को रिलेटेड इंपॉर्टेंट है। नेशनल कमीशन फॉर वुमेन ने डेटा रिलीज किया है कि पिछले छः सालों में जो क्राइम अगेंस्ट वुमेन है वो कहीं ना कहीं इंक्रीज हुआ है, फिजिकल और साइकोलॉजिकल क्राइम जो इंक्रीज किया है, और 2022 में उसमें एक लंबी उछाल देखने को मिली। कई सारे डेटा पहले ही बता रहे थे कि 2020 में जो लॉकडाउन है उसका नेगेटिव इम्पैक्ट पूरी दुनिया में फिजिकल और साइकोलॉजिकल हैरेसमेंट के रूप में बन सकता है वुमेन्स के लिए। इसी चीज़ को लेकर बताया गया कि यहाँ पर कई सारे वुमेन्स में नंबर ऑफ़ केसेस जो लगातार इसमें इंक्रीज हुए हैं, चाहे वो हैरेसमेंट ऑफ मैरिड वुमेन हो, डावरी हैरेसमेंट हो, पुलिस अपैथी रही हो अगेंस्ट वुमेन्स को लेकर, रेप अटैम्प्ट, रेप या अटैम्प्ट टू रेप हो, डावरी की वजह से डेथ हुई हो, सेक्सुअल हैरेसमेंट हो, ये सारी चीज़ें यहाँ पर देखने को मिलेगी। इनके अलावा टॉप चार्ट के अंदर बताया गया कि यूपी के अंदर सबसे ज़्यादा जो है वो रिपोर्ट कंप्लेन जो दर्ज की गई as per National Commission for Women, ये डेटा बहुत इंपॉर्टेंट है। इनके अलावा यहाँ पर आप देखेंगे ब्यूरिड इन साइलेंस करके बात बताएगी कि बहुत सी वुमेन जो ऐसी हैं कि उनके खिलाफ चाहे फिजिकल सेक्सुअल या फिजिकल और सेक्सुअल दोनों इस तरह की घटनाएं हुई, लेकिन उसमें वो अभी भी प्रॉपरली या तो बता नहीं पाती, वो किसी को नहीं बताया, या अगर किसी को बताया तो प्रॉपरली रिपोर्ट ही उसमें दर्ज नहीं की जाती। फॉर एग्जांपल 70, यहाँ पर आप टोटल नंबर में से देखेंगे 76.6% ऐसी महिलाएं हैं जिनके खिलाफ सेक्सुअल या फिजिकल वायलेंस हुई, लेकिन उन्होंने उनमें से केवल ये 76.6% ने तो बताया नहीं और केवल 14.3% ने किसी लीगल चैनल के थ्रू जो है हेल्प लेने की कोशिश करी। इसमें पुलिस, डॉक्टर, लॉयर्स और सोशल सर्विस ऑर्गेनाइजेशंस के बारे में बात करें, इनके अलावा केवल अगर आप देखें 90% से ज़्यादा महिलाएं जिनके खिलाफ फिजिकल और इस तरह की वायलेंस होती है वो अपनी फैमिली की भी मदद नहीं लेती, इस तरह की चीज़ें हैं, ठीक है, मोर देन 90%। और इनमें से जो एक सेकेंड एक सेकेंड इनमें से जो 90% जिन्होंने मदद ली है वो अपनी फैमिली से ही लिया, यानी ओवरऑल जो चैनल होने चाहिए थे पुलिस, डॉक्टर, लॉयर, उनके थ्रू केवल 7% के आसपास महिलाएं पहुंची है। ओवरऑल 90% प्लस वुमेन कहाँ केवल अपनी फैमिली से मदद ले रही है। इसके अलावा क्वेश्चन हमें करने थे कल, एक क्वेश्चन पर जो सबसे ज़्यादा आपको कन्फ्यूजन हुआ था कि वो सही है या गलत है, तो उसके बारे में मैं पहले डिस्कस करूंगा। और वो क्वेश्चन कौन सा था? सेकंड नंबर क्वेश्चन, क्या इंडस वैली सिविलाइजेशन के अंदर हॉर्स मिलते हैं नहीं मिलते हैं? पहली बात UPSC ने ऑफिशियल आंसर माना है कि वहां पर हॉर्स के एविडेंस नहीं थे। अब कई लोग बोल रहे हैं कि उसमें हॉर्स के एविडेंस थे या नहीं थे। दो चीज़ें, हॉर्स के एविडेंस होना अलग बात है, लेकिन कंफर्म होना उसमें एक अलग बात है, तो दोनों कंफर्म नहीं है। और अगर आप तमिलनाडु बोर्ड की बुक होगी तो इसमें आप पढ़ेंगे थोड़ा सा, यहाँ पर the use of horse is not yet firmly establishment, ये तमिलनाडु बोर्ड की बुक है, पेज नंबर 20 पे इलेवंथ की बुक है, पढ़ लेना। यानी हॉर्स के एविडेंस हो सकते हैं लेकिन कंफर्म नहीं है, तो स्टेटमेंट पर जरूर ध्यान दीजिए, कंफर्मेशन नहीं है वहाँ पर, राइट। यही इस पर क्वेश्चन था कि कंफर्मेशन नहीं है, एविडेंस जो दिए गए वो कंफर्म है या नहीं, इस चीज़ को लेकर ये आर्टिकल था। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 6 है, 5 क्वेश्चन हमारे कवर हो चुके थे। ट्रैफिक एक ऑर्गेनाइजेशन है, trade related analysis of fauna and flora, इसके बारे में पूछा गया है कि क्या है। पहला ये बोला गया कि ये काम करता है under United Nation Environment Programme के। सेकंड स्टेटमेंट बोल रही है कि मिशन जो है ट्रैफिक का इंश्योर करता है trade in wild plants and animal is not a threat to the conservation of nature. इसके बारे में ये बताया गया, दो इन्फॉर्मेशन दी गई, दोनों में से केवल सेकंड सही है। क्यों? क्योंकि ट्रैफिक के बारे में आप पढ़ेंगे, ये नॉन गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन है और वर्क करता है globally on trade in wild animal and plants in the context of both biodiversity conservation and sustainable development, right. इसके अलावा आप हिंदी में इसको, क्योंकि पीडीएफ अवेलेबल करवा दी गई थी, हिंदी में आराम से इसको पॉज करके पढ़ लेना, कोई प्रॉब्लम कोई इश्यूज आपको यहाँ नहीं होगा। क्वेश्चन नंबर सेवन के ऊपर हम जाएंगे। 42 अमेंडमेंट के under directive principle of state यानी राज्य नीति के निर्देशक सिद्धांत में क्या ऐड किया गया था? चार ऑप्शन दिए गए हैं। Equal pay for equal work for both man and women, participation of workers in the management of industries, right to work, education, public assistant, securing living wage and human condition of work to workers. तो इसमें सेकंड ही ऑप्शन सही है कि participation of workers in the management of industries. 42 amendment बहुत इंपॉर्टेंट है, तो इसको कोई भी व्यक्ति इसके बारे में, कोई भी जो भी स्टूडेंट तैयारी कर रहा है तो इसके बारे में डिटेल से पढ़े। कई सारी चीज़ों में चेंज किया गया था। उद्योगों के प्रबंधन में कामगारों की सहभागिता, ये सही होगा। इसके बाद which one of the following statement is correct, इनमें से कौन सी स्टेटमेंट सही है? तो ये अगर आपने जो एक बुक आती है एनसीईआरटी की, उसके अंदर ये दिया भी गया है कि राइट्स का मतलब क्या होता है। Rights are claim of the citizen against the citizen. C option direct बता रहा हूँ, समय थोड़ा कम पड़ रहा है आज। तो यहाँ पर अधिकार राज्य के विरुद्ध नागरिकों के दावे है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर नाइन है और क्वेश्चन नंबर नाइन पूछ रखा है global gender gap index report कौन प्रेजेंट करता है? तो वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम इसको रिलीज करता है। इनके अलावा एक आती है जेंडर इनइक्वलिटी रिपोर्ट, ये ध्यान रखना दो रिपोर्ट होती है, एक होती है जेंडर इनइक्वलिटी रिपोर्ट, उसको रिलीज कौन करता है? जेंडर इनइक्वलिटी रिपोर्ट को रिलीज करेगा जो यूनाइटेड नेशन डेवलपमेंट प्रोग्राम, या आप देखेंगे जो ह्यूमन, एक सेकेंड, जो ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स भी रिपोर्ट को भी पब्लिश करता है, उसी में United Nation Development Programme gender inequality index. तो इंडेक्स जो है हर साल एक क्वेश्चन इस पे पूछ लेते हैं। लास्ट क्वेश्चन है 2017 का सवाल है, पीडीएफ अवेलेबल करवा दी गई, आप वहां से डाउनलोड कर लेना कल। और इसके अलावा यहाँ पर पूछा गया स्मार्ट इंडिया हैकाथॉन 2017 ये क्यों न्यूज़ में रहा, इसका मतलब क्या है? इस स्कीम के अंडर जो है हर शहर को स्मार्ट सिटी में चेंज करना है, तो ये स्टेटमेंट गलत है। और लास्ट में जो क्वेश्चन है, लास्ट स्टेटमेंट है कि इसके अंदर एक डिकेड के अंदर पूरी तरीके से हम अपने देश को डिजिटली या उसमें कह सकते हैं डिजिटल बना देंगे या ट्रांजैक्शन डिजिटल डिजिटल कर देंगे, ये स्टेटमेंट भी गलत है, यानी वन एंड थर्ड गलत है और सेकंड सही होगा। इसका मतलब क्या है कि ये इनिशिएटिव है identify new digital technology innovative for solving the many problem faced by our country, यानी ये कहने कि सोल्व करने के लिए जो बहुत सारी प्रॉब्लम है उनको सोल्व करने के लिए एक डिजिटल टेक्नोलॉजी इनोवेटिव है जो शुरू किया गया है। यहाँ पर आप हिंदी में इसको पॉज करके देख लेना, पीडीएफ अवेलेबल है। तो आज के The Hindu के इस कंप्लीट एनालिसिस में इतना ही। थैंक यू, जय हिंद।